नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। अगर बात करूं जम्मू कश्मीर की, एक तरफ से बेरोजगारी से हमारे युवा लगातार प्रदर्शन पे प्रदर्शन कर रहे हैं। नौकरियां निकली तो ज़रूर, बट साथ ही साथ स्कैम भी सामने आए। जैसे बात करें जेकेपीएसआई की, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट की, फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज की, जेई की, यानी कि आखिर घोटालाकारियों पर शिकंजा तो कसा गया। कहीं ना कहीं एलजी महोदय ने अच्छा स्टेप कदम तो उठाया, पर सवाल बड़ा ये है कि आज जम्मू कश्मीर का यूथ एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से, यहाँ की सरकार से पूछ रहा है कि आप कहते हैं बेईमानों को छोड़ो मत और ईमानदार को छेड़ो मत। क्या लगता है आज युवाओं के साथ वाकई आप इंसाफ कर पाए हैं? क्यों आज फिर से ये युवा एक बहुत बड़ा सवालिया निशान उठा रहे हैं कि जो स्कैम में जिन घोटालाकारियों पर ये कहा गया, बड़े-बड़े दावे किए गए कि हम शिकंजा कस रहे हैं, पर उनके आज तक नाम क्यों नहीं सामने आ पाए? क्यों नहीं उन पर चार्ज शीट, यानी कोई केस में अगर वो वाकई मुलव्विस है, उनके नाम सामने क्यों नहीं आ पाए? चलिए, विंकल शर्मा और एस्पिरेंट्स और जम्मू के यूथ आज सामने आए, सवाल कर रहे हैं और कहीं ना कहीं लग रहा है कि CBI की जांच, जो जांच है वो भी कहीं आई वाश, आज उन पर भी सवाल उठाए जम्मू के यूथ और एस्पिरेंट्स से। चलिए बात करें, विंकल जी, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, जो नाम का जिक्र हो रहा है, तो नाम तो ये है सामने, ये नाम है।
जी।
इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट थी उसमें जो नाम थे, CBI की चार्जशीट में भी नाम है ना। इन नामों के ऊपर क्या कार्रवाई हुई? कोई कार्रवाई नहीं हुई। उल्टा ये रिपोर्ट भी सामने नहीं आई है, कुछ रिपोर्ट्स जो है सामने लाई गई हैं। CBI ने जो काम करा है तारीफ योग्य, तो मुझे लगता है सरकार के लिए, सरकार को उसकी तारीफ करनी चाहिए कि उसने भनक भी नहीं लगने दी कि हुआ क्या है।
जी।
70 जगह रेड, 71 जगह रेड, 70 प्लस 71 जगह रेड और 26 लोग पकड़े गए। 26 लोगों को अरेस्ट किया और वो 26 लोग भी कौन है? जम्मू कश्मीर के तो उसमें पाँच छः लोग ही हैं। जिन लोगों को पकड़ा है, मतलब एक जो सब इंस्पेक्टर है उसकी अपॉइंटमेंट एक सीआरपी का कांस्टेबल करा रहा है। तो CBI को मुझे लगता है सैल्यूट योग्य काम किया, उनको तारीफ योग्य काम करा।
ये तारीफ आप कर रहे हैं या सरकार तारीफ करेगी उनकी जो काम तारीफ कर रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं,
जो आप सरकार के पास जाएंगे, जो सरकार आप सरकार के पास जाएंगे तो मुझे लगता है वो आप कैमरा हटा लेंगे तो वो कहेंगे CBI ने जो करा बहुत बढ़िया करा है। कैमरे को नहीं, वो लोगों को तो धोखा देना ही है, तो वो दे रहे हैं कि हाँ बहुत अच्छा, हमने कड़ाई से, सख्ताई से काम लिया है। सख्ताई दिख गई, सख्ताई दिखी कि जब हम कोर्ट की फटकार पड़ी कि हाँ भाई तुम लोग गलत कर रहे हो, <laughs> ये जो ब्लैक लिस्टेड फर्म को टेंडर दिया है मत दो, और एक जुडिशियल इंक्वायरी की बात करी, तो रात को मुझे लगता नहीं है कि एलजी हाउस में कोई सोया भी है, या फिर जो ये बाबू थे जिनके ऊपर ये तलवार लटक गई थी, कैसे सेक्रेटरीट से डायरेक्शनें जाती हैं कि किस कंपनी को देना है पेपर, कैसे सेक्रेटरीट से डायरेक्शन जाती है पेपर कौन सा मोड होना है, तो नींद कहाँ आनी थी? इनको पता था, क्योंकि इन्होंने तो कॉन्स्टिट्यूशन, देखिए ये टाई सूट बूट पहन के इनको लगता है कॉन्स्टिट्यूशन से ऊपर चले गए हैं। बाकी रही बात जुडिशरी ने तो अपना काम किया है, लेकिन अब ये कैसे कर रहे हैं वो सब जनता देख रही है। रातों रात युवाओं के जो पेपर है ना, 2004 की फॉरेस्टर की रिक्रूटमेंट है, 2004 की, 2013 की फायर एंड इमरजेंसी की रिक्रूटमेंट है, आज उसमें इन्वेस्टिगेशन बैठी है। चार वाली तो पूरी नहीं हो रही, पेपर होने से पहले बिक गया था। ये बाबू क्या कर रहे हैं लोगों को समझना चाहिए। और ये जो प्रशासन आपके आंखों के सामने धूल झोंकने की कोशिश कर रहा है, जहां कुछ पार्टियां जो ये बड़े बड़े दावे करती हैं कि हम जम्मू के हित में, कश्मीर, कोई कहता है हम कश्मीर के हित में, हम युवाओं के हित में, सब ढकोसले हैं। वो अपने बेटे, अपने बेटी और अपने सगे संबंधियों को बचाने में लगे हुए हैं और कोई अपने खास को कभी अपलिफ्ट, कभी किसी को कोई प्रधान बनाने के चक्कर में पड़े हुए हैं। आपके बच्चों की चिंता किसी की नहीं है। मैं भी एक आम बंदा हूँ, हमारे साथ जो भी एस्पिरेंट है सब आम लोग हैं और आप ही के, हम भी आपके बेटे बेटियों की तरह हैं। कोई आपका बेटा, आपकी बहू, आपका कोई ना कोई रिश्तेदार, सगा संबंधी अगर नौकरी के लिए पढ़ रहा है ना मेहनत से, उसका हक छीना जा रहा है, सरकार छीन रही है।
सर, आपका नाम पहले जानेंगे।
अमरीश जसरोटिया।
अमरीश जी, एक ऐसी एजेंसी जिस पर जनता को विश्वास है और शायद ही सोचा हो कि कभी ये भी आई वॉश कर सकते हैं या इनकी तरफ सवाल निशान उठा सकते हैं, आज CBI की जांच पर भी सवालिया निशान खड़ा कर दिया। क्या कहेंगे, कौन है पीछे ताकतें जो लगातार षड्यंत्रकारियों को बचाने का प्रयास कर रही हैं और जनता के सामने कुछ और मुखौटा पहनकर सामने उसे प्रस्तुत किया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए, जो ताकत है उसको समझना बहुत ज़रूरी है।
जी।
ये कॉरपोरेट और पॉलिटिशियन का जो बड़ा नेक्सस है, जो जम्मू कश्मीर के अंदर, जिसने जम्मू कश्मीर के युवाओं को डार्क टनल में फंसा दिया है।
जी।
युवा के सामने कोई रास्ता नहीं है। युवा देख रहा है कि मैं आगे जाऊं कि पीछे जाऊं। पहले जम्मू कश्मीर से जब आर्टिकल 370 हटा, तब युवा के पास 1.5 साल तक इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं थी। हम कई वर्ष पीछे चले गए। उसके बाद जब रिक्रूटमेंट की टर्न आई, कोविड आ गया। कोविड, ये जो ये जो दौर था जम्मू कश्मीर के लिए, बहुत बुरा दौर रहा है। और इस दौर में जो सफ़र किया है लोगों ने, जो युवाओं ने सफ़र किया है, वो आज भुगतना पड़ रहा है।
जी।
यहाँ ओवर एज हो गया युवा जम्मू कश्मीर का। और जब उसने अपेयर किया एग्ज़ाम के अंदर, जब दो दो सालों बाद, ये तो पहले लिस्टें नहीं निकालते, जब इन्होंने फीस लेनी हो, वो करोड़ों में इकट्ठी की है इन्होंने, और बाद में जब युवाओं को डिलीवर करने का जो इनकी बारी आई, तब इन्होंने स्कैम किए, तब इन्होंने अपने चहेतों के लिए स्कैम किए। ये चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर के अंदर युवाओं को बेरोजगार बनाया जाए, ताकि इनके जो कॉरपोरेट प्लेयर्स हैं उनको सस्ती लेबर के रूप में यहाँ प्रोवाइड किया जाए।
जी।
आज की डेट में जम्मू कश्मीर के रिसोर्सेज पर डाका डाल रहे हैं, चाहे वो लैंड हो, चाहे माइनिंग हो। ये ये इस चीज़ को समझना होगा। अगर लैंड को सस्ते दामों पर 50 परसेंट सब्सिडी देके ये कॉरपोरेट वर्ल्ड को प्रोवाइड करा रहे हैं, दूसरी तरफ जम्मू कश्मीर का इंटेलिजेंट युवा, उसको भी ये आठ हज़ार पर वहाँ लेबर क्लास में रखना चाहते हैं। इस इस चीज़ को समझते हुए मैं जम्मू कश्मीर के आम युवा से अपील करूंगा कि इस गुलामी की जंजीरों को तोड़िए और इकट्ठे हो जाइए। आने वाला जो आपका भविष्य खतरे में है।
उसको समझिए।
अमरीश जी, अगर अगर युवा आवाज ना उठाते तो शायद घोटालाकारियों का नाम भी सामने ना आता या इस तरह की कार्रवाई भी ना होती, क्योंकि उन एस्पिरेंट्स को जिन्होंने आवाज उठाई थी कि घोटाला हुआ है, शायद प्रशासन और सरकार छुपाने का प्रयास ही करते।
देखिए, प्रशासन और शासन से अब जो उम्मीद है वो टूट चुकी है।
जी।
युवा इनकी उम्मीदों के आगे दम तोड़ चुका है, लेकिन इनकी जो उम्मीद बची है वो इनकी उम्मीद खुद से बची है कि ये संघर्ष करेंगे, ये लड़ेंगे, इस सरकार को, इस भ्रष्ट तंत्र को ध्वस्त करके रहेंगे। और आगाज हो चुका है और युवा इस बात से भली भांति परिचित है कि इनके पीछे कौन ताकतें हैं और उन ताकतों को सरेआम नंगा करने का दम जम्मू कश्मीर का युवा रखता है। आने वाले दिनों में देखिए किस तरीके से युवा उठ खड़ा होगा और इनकी जो तानाशाही, इनकी कुर्सियां डगमगाएंगी फिर।
बिल्कुल सर। सर, क्या कहेंगे जो अभी अमरीश जी ने कहा और विंकल शर्मा ने कहा कि लगता है कि युवा अब जागरूक हो चुका है, उन्हें बहलाना फुसलाने का काम अब चाहे प्रशासन और सरकार हो नहीं कर सकती।
मैम, सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा कि जो जम्मू कश्मीर में जो एक हमारा जो ट्रेडिशन चलता रहा है सैंतालीस के बाद देखोगे आप, क्या यहाँ पे जो सिगरेट की डब्बियों पे ऑर्डर नहीं मिलते थे? कि यहाँ पे सबसे बड़ा स्कैम जो जब मेरे, मेरे जन्म के बाद जो हुआ है, यहाँ पे जीएम सुरूड़ी मिनिस्टर था, जेकेसीईटी का पेपर होता था, उसने अपनी बेटी की जगह बाहर से लड़की को बिठाया था। स्कैम तो तब से हो रहे हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि यूथ ने इनके सामने पूरा रख दिया सामने और ये परेशान हो गए। एक्चुअली इनका ट्रेडिशन ऐसा है, इनका चाल चलन ऐसा है। आप देखो आज सोशल मीडिया है तो आज हम लोग आपके माध्यम से सरकार तक ये बात पहुंचाते हैं कि भाई ये गलत किया है, सब दिखा रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हैं। आप मुझे बोलो, जब सोशल मीडिया नहीं था तो इन्होंने कैसे रिक्रूटमेंट किया आज तक? इनको ये समझ नहीं आ रहा है कि फर्स्ट टाइम इनको ऐसा लग रहा है कि अब हमारे हाथ से ये चीज़ें जा रही हैं, अब यहाँ पे मंडियाँ नहीं लगने देंगे। इन्होंने जेकेपीएससी का स्कैम किया लास्ट टाइम, वहाँ पे जेकेएसएसबी का चेयरमैन खालिद जंगी डेली मीडिया पे आता था, जी ऑनेस्ट जी ऑनेस्ट, कहाँ है वो? एक मीडिया बाइट नहीं दी उसने, बोलता ना मेरे से गलती होगी माफ कर दो, मेरे को नहीं पता था, एक मीडिया बाइट नहीं दी। मेरिट ट्रैक को यहाँ पे दिया, मेरिट ट्रैक का लिंक कहाँ से, बीजेपी कंपनी के से आता है। अब इस बार उन्होंने फिर से एपटेक कंपनी को दिया। अच्छा अगर आपको पता है अब आप दे रहे हो तो कम से कम अब तो अच्छी कंपनी लाओ, क्यों आपने क्लास चेंज किया उस कंपनी के लिए?
यानी बार बार ही ब्लैक लिस्टेड कंपनी को जी।
जब इनको पता था एपटेक कंपनी के खिलाफ यूपी में केसेस हैं, आसाम में केसेस है, एनटीए के ब्लैक लिस्टेड है वो, तो उस कंपनी को क्यों लाया? इसका मतलब कहीं ना कहीं इनको अभी भी ये बात हजम नहीं कर पा रहे कि जम्मू कश्मीर में ट्रांसपेरेंसी से रिक्रूटमेंट हो और जो बच्चा जो वाकई में डिजर्व करता है उसको ये मिले।
चलिए कार्तिक जी, आप एक समाज सेवी हैं, किस तरह से हमारे युवाओं के आज भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, चाहे हम सियासतदानों की बात करें, सरकार की या प्रशासन की बात करें, एक सोशल एक्टिविस्ट होने के नाते आज जो युवा ने आवाज़ उठाई है, आप किस तरह से समर्थन करते हैं?
मैम सोशल एक्टिविस्ट तो बाद में, पहले मैं भी एक एस्पायरेंट हूँ। एक चीज़ कहना चाहूँगा मैम, जितने भी ये भाई इन्होंने एक चीज़ कही, मैम मैं कहना चाहूँगा कि सरकार जो है ये कर क्या रही है। अभी आप देखो, एक दिन डबल बेंच का, जिस दिन सिंगल बेंच पे एक जजमेंट आती है, गवर्नमेंट ने हाई कोर्ट से ऑर्डर आता है कि एग्ज़ाम जो है फर्दर नहीं चलेगा। मैम पूरी की पूरी सरकार अपनी मशीनरी का इस्तेमाल करती है, एक दिन में एक ब्लैक लिस्टेड कंपनी को बचाने के लिए एक दिन के अंदर ऑर्डर लेती है डीबी से और सारा का सारा एग्जाम जो है स्क्रैप कर देती है। स्क्रैप क्या, उस ऑर्डर को स्टे ले लेती है।
मैम ये कौन सी सरकार है? इस सरकार को युवाओं के साथ खड़ा होना चाहिए था। ये सरकार उस ब्लैक लिस्टेड कंपनी को बचा रही है। अगर इस सरकार की मंशा साफ होती, ये उस ब्लैक लिस्टेड कंपनी का सपोर्ट नहीं करती। सरकार ने उस ब्लैक लिस्टेड कंपनी का सपोर्ट किया है। और वो मैम, वो मुझे एक चीज़ हैरानगी, एक व्यक्ति का नाम मैं लेना चाहूँगा, अभिनव शर्मा जी का। एक तरफ वो फायर एंड इमरजेंसी में स्टूडेंट के साथ खड़े होके कहते हैं जी हम स्टूडेंट्स के साथ हैं, दूसरी तरफ वो एपटेक जो ब्लैक लिस्टेड कंपनी है उनका वकील बन के आते हैं। मैम ठीक है, एक प्रोफेशनल होने के नाते वो कुछ भी कर सकते हैं, कुछ एथिक्स भी एग्जिस्ट करते हैं जनाब। आप एक वकील भी हैं, उसके साथ साथ जम्मू कश्मीर के नागरिक भी हैं, और जम्मू कश्मीर नागरिक होने के बाद आप एक सियासतदान भी हैं, आप एक सियासतदान भी हैं, आपको वापस जनता के पास जाना है।
और भाजपा के स्पोक्स पर्सन भी हैं वो। एक तो एक तो बोलना बहुत ठीक है ना, भाजपा के स्पोक्स पर्सन भी हैं।
बिल्कुल आपको वापस जनता के पास जाना है, और यही यही युवा जो है, यही फ्यूचर आने वाला। आप इनके साथ कहीं तो स्टैंड करें, एक जगह आके हमारे साथ बैठ के कम से कम ईमानदारी दर्शाएं अपनी, अपना दोगलापन ना दर्शाएं। और युवा मुझे लगता है अब आप सुन ही रहे हैं, सारे युवा जो है वो पहचान चुके हैं और ये आंदोलन बन रहा है। यूथ एक अगेंस्ट करप्शन एक जल्द एक आंदोलन की फॉर्म में आपको सड़कों पर जरूर दिखेगा। मैम।
जी धन्यवाद। आपने देखा आज जम्मू कश्मीर का युवा और साथ से एस्पिरेंट्स ने लगातार अब मोर्चा खोला है। जनाब ये मत भूलिए, ये युवा वो दम रखता है कि सरकारें बनाने में और गिराने में पल भर भी नहीं लगेगा। अगर आप लगातार इस तरह से इनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करते रहेंगे और कहीं ना कहीं आज CBI की जांच पर यहाँ के प्रशासन और सरकार पर हमारे जम्मू कश्मीर के युवा ने बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया है। आखिर क्यों बार बार ब्लैक लिस्टेड कंपनी को ही एग्जाम्स का टेंडर दिया जाता है? कौन ताकतें हैं जो इन षड्यंत्रकारियों को बचा रही हैं या बचाया गया है? आने वाले समय में हमारा जम्मू कश्मीर का युवा ज़रूर इस बात का जवाब देगा भी और आप लोगों से जवाब लेगा भी। चलिए देखते हैं क्या करवट बदलता है आने वाले समय में, क्या वाकई एलजी एडमिनिस्ट्रेशन या सरकार उन घोटालाकारियों को उनके नाम के साथ मीडिया और मीडिया के साथ सोशल मीडिया के माध्यम से उन्हें एक्सपोज करेगी। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें ज़रूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।